दोस्तों नमस्कार, आईटीआई कोर्स यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। दोस्तों अभी जो CBT Exam paper हो चुके हैं और अभी जिनके बाकी हैं उनके लिए क्वेश्चन पेपर आ गया है कि आपके जो क्वेश्चन पूछे गए थे अभी पिछले पेपरों पे, अभी जो 18 तारीख से 22 तारीख तक एग्ज़ाम पेपर हुए हैं CBT Exam paper, उन्होंने ये क्वेश्चन पूछे गए थे। यदि अभी आपके क्वेश्चन अभी आपके एग्ज़ाम नहीं हुए हैं तो आप लोग ज़रूर देख लेना, ऐसे क्वेश्चन हर बार आ रहे हैं, इस बार भी आएंगे। क्वेश्चन नंबर है दो सौ इक्यावन। अभी तक तो 250 क्वेश्चन की पीडीएफ अपलोड कर दी गई है। ITI CBT exam paper second year के नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है। आपको कंप्लीट जितने भी अभी क्वेश्चन पूछे गए थे हमारे CBT Exam paper यानी ऑनलाइन थ्योरी में अपलोड कर दिया गया है। सभी बच्चों से जो आउटपुट मुझे मिला है वही आपको प्रोवाइड करा दिया गया है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर दो सौ इक्यावन पर। क्वेश्चन नंबर दो सौ इक्यावन कह रहा है, प्रभाव क्या होता है यदि संकेंद्रित बाइंडिंग के पूरा होने के बाद स्लिप्ड फेस मोटर में कुछ स्लॉट बिना बाइंडिंग के छोड़े गए हैं। इसका जो राइट आंसर आएगा ए नंबर आएगा, सामान्य रूप से काम करता है। अगला है, सर्वभौतिक मोटर की गति नियंत्रण के अपकेंद्री स्विच विधि में रेडियो व्यक्तिकरण को कैसे दबाया जा सकता है। सर्वभौतिक यूनिवर्सल मोटर होता है जो उसमें अपकेंद्री स्विच का होता है, रेडियो व्यक्तिकरण के कैसे दबाया जाता है। इसका जो राइट आंसर आएगा ए नंबर आएगा, अपकेंद्रीय स्विच के दोनों ओर संधारित्र जोड़कर, यानी अपकेंद्रीय स्विच के दोनों ओर संधारित्र जोड़कर हम लोग रेडियो व्यक्तिकरण को दबाया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, अल्टरनेटर में ईएमएफ फेज की गणना करने के लिए किस सूत्र का उपयोग किया जाता है। यानी जो अल्टरनेटर होता है, अल्टरनेटर के जो ईएमएफ होता है, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स को एग्जात करने के लिए जो हम लोग फार्मूला का यूज करते हैं उसका नाम है डी। राइट आंसर डी आएगा, ई बराबर four point four four five F T. अगला क्वेश्चन, अल्टरनेटर में प्रेरित ईएमएफ की दिशा खोजने के लिए किस नियम का उपयोग किया जाता है। जो अल्टरनेटर होता है, अल्टरनेटर में ईएमएफ होता है, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स की दिशा ज्ञात करने के लिए जो हम लोग नियम यूज करते हैं वो नियम है फ्लेमिंग के राइट हैंड रूल, यानी फ्लेमिंग के दाहिने हाथ का नियम। अगला है अल्टरनेटर के भाग का नाम क्या है। जो अल्टरनेटर के पार्ट दिख रहे हैं, इस पार्ट के नाम को आपको बताना है। इसका जो राइट आंसर आएगा सी नंबर आएगा, मुख्य ध्रुव रोटर, मेन पोल रोटर। अगला क्वेश्चन आएगा, अल्टरनेटर के ईएमएफ समीकरण की गणना करने का सूत्र, यानी जो अल्टरनेटर है, अल्टरनेटर की जो ईएमएफ होता है, ईएमएफ की गणना करने का जो फार्मूला पूछ रहा है, इसका जो राइट आंसर आएगा सी नंबर आएगा, ई बराबर four point four four K D K C F I M. Next question है, अल्टरनेटर को कैसे रेटेड किया जाता है। जो हमारा अल्टरनेटर होता है, अल्टरनेटर को केवीए में रेटिंग करते हैं, केवीए किलो वोल्ट एम्पियर में। अगला क्वेश्चन, अल्टरनेटर में प्रतिशत वोल्टेज विनियम की गणना करने के लिए किस सूत्र का उपयोग किया जाता है। जो अल्टरनेटर में हम लोग यूज करते हैं वोल्टेज विनियम की गणना करने के लिए फार्मूला, उस फार्मूला का राइट आंसर ये होगा, no volt minus full volt बटे no volt into hundred. V N L का मतलब होता है no volt voltage, F N का होता है फुल वोल्ट वोल्टेज। अगला क्वेश्चन है 50 हर्ट्ज, ये क्वेश्चन है, 1000 आरपीएम पर 6 ध्रुवों वाले एक अल्टरनेटर की आपूर्ति आवृत्ति क्या है, यानी हमें फ्रिक्वेंसी निकाल के बताना है। एफ बराबर पी इंटू एन बटे साठ, आपको फार्मूला लगा के निकालना है। इसकी जो फ्रिक्वेंसी आएगी 50 हर्ट्ज आएगी। अगला क्वेश्चन है, 50 हर्ट्ज की आवृत्ति पर दो ध्रुवों वाले एक अल्टरनेटर की गति की गणना करें। जो 50 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी है, दो पोल वाले अल्टरनेटर की जो गति करना है उसी के गणना करना है। जो राइट आंसर आएगा सी नंबर आएगा, यानी 3000 आरपीएम। अगला क्वेश्चन 261 नंबर, दो अल्टरनेटरों के समानांतर संचालन के डार्क लैंप विधि में लैंप किस स्थिति में बुझा जाते हैं। डार्क लैंप जो मेथड होती है, पैरेलल ऑपरेशन जो अल्टरनेटर को यूज करते हैं, तो पूछ रहा जो हमारा लैंप ऑफ होता है कौन सी स्थिति पे बुझ जाते हैं।
क्या होता है, जब वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी जब बराबर होती है तब हमारा लैंप बुझ जाता है। उस टाइम पे हमारा अल्टरनेटर पैरेलल ऑपरेशन यानी पैरेलल के लिए रेडी हो जाता है चलने के लिए। अगला क्वेश्चन, अल्टरनेटर में आर्मेचर प्रतिक्रिया के कारण डीमैग्नेटाइजिंग प्रभाव की भरपाई कैसे करें? इसका जो राइट आंसर आएगा सी नंबर आएगा, फील्ड उत्तेजना धारा में वृद्धि। अगला क्वेश्चन है, सिंक्रोस्कोप का उपयोग क्या है? समानता के लिए तुरंत संकेत दे। सिंक्रोस्कोप एक मेथड होती है, उसका जो उपयोग है समानता के लिए तुरंत संकेत देने के लिए उपयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन, अल्टरनेटर के रोटर को डीसी प्रदान करने वाले उपकरणों का नाम क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर यानी उत्तेजक। नेक्स्ट क्वेश्चन, अल्टरनेटर में डैम्पर बाइंडिंग का उद्देश्य क्या है? जो हमारा अल्टरनेटर होता है उसे जो डैम्पर बाइंडिंग यूज करते हैं, डैम्पर बाइंडिंग यूज करने का उद्देश्य क्या है? हंटिंग के प्रभाव को कम करता है। अल्टरनेटर जो डैम्पर वाइंडिंग यूज करते हैं उसमें जो हमारा हंटिंग होता है, हंटिंग के इफेक्ट को कम करने के लिए ही हम लोग डैम्पर वाइंडिंग यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्टरनेटर के समानांतर संचालन से पहले किस स्थिति को संतुष्ट किया जाना है? इसका जो राइट आंसर आएगा बी आएगा, फेज अनुक्रम समान होना चाहिए। क्या होता है, अल्टरनेटर को पैरेलल पे कब लगाते हैं? जब एक अल्टरनेटर लोड को नहीं चला पा रहा है, ज़्यादा लोड बढ़ गया, ज़्यादा जब लोड बढ़ जाता है तो एक और अल्टरनेटर को जोड़ देते हैं पैरेलल में। उसकी स्थिति कब आती है? जब हमारा फेस का क्रम समान होता है तभी हमें चलाना चाहिए। अगला है, चार पोल वाले रेटेड वोल्टेज पे 50 हर्ट्ज की आपूर्ति आवृत्ति के साथ जुड़े एक अल्टरनेटर की गति क्या है? इसका जो राइट आंसर होगा बी नंबर होगा, 1500 आरपीएम। दो सौ अड़सठ नंबर क्वेश्चन ये है, दो अल्टरनेटरों के समांतर होने के दौरान दो लैंप किस हालत में जलते हैं और एक लैंप बुझ जाता है? इसका जो राइट आंसर आएगा बी नंबर आएगा, वोल्टेज ऑफ फ्रीक्वेंसी बराबर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि भार बढ़ता है तो अल्टरनेटर का टर्मिनल वोल्टेज कम हो जाता है। इसका जो राइट आंसर आएगा डी नंबर आएगा, आर्मेचर प्रतिरोध। अगला क्वेश्चन है, एसी जनरेटर में डैम्पर वाइंडिंग का उपयोग करने का उद्देश्य क्या है? हीटिंग के नहीं, हंटिंग के प्रभाव को रोकता है। जो हम लोग डैम्पर वाइंडिंग का यूज करते हैं एसी जनरेटरों में, एसी जनरेटर में डैम्पर वाइंडिंग का उपयोग करने से जो हंटिंग के प्रभाव है, इफेक्ट हैं, वो कम हो जाते हैं। ये हमारे 270 क्वेश्चन की पीडीएफ के वीडियो अपलोड कर दिया गया है। आप लोग प्लेलिस्ट पर चले जाना, ITI second year CBT exam paper के नाम से पूरा मिल जाएगा। Employability skill, workshop calculation, electrician theory, engineering drawing के भी आपके प्रीवियस ईयर पेपर मिल जाएंगे।